शावन में इस पौधे की निचे होता है करोडों का खजाना दमस्कार दोस्तो शावन में शंपूर्ण जितने भी धरती होते हैं ये शब हराभरा हो जाता है दोस्तों सावन में धर्ती माता के गर्भ ग्रीशे अनेक प्रकार की चमतकारिक पौधा निकलते हैं अनेक प्रकार की चमतकारिक पौधा निकलना शुरू हो जाते हैं और सावन के आखरी तक अर्था सावन समाप्त होने तक पुन्न रुप से सारे पेड़ पौधा निकल आते हैं दोस्तों आज पांच ऐसे चमतकारी पौधे के बारे में बताऊंगा जिसके नीचे करोडों का खजाना छीपा होता है शावन के समय में, शावन के मौसम में वारह शहीता एवं इंद्रजाल जैसे चमतकारी किताबों में लिखे हैं दोस्तों ये खजाना मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस पकार से आपको प्राप्त होगा और दोस्तों ये खजाना बहुत लोगों को प्राप्त भी हो चुका है लेकिन ओ लोग इसके बारे में किशी और को बताना नहीं चाहते दोस्तों उन्हें यहाँ दर बना रहता है कि उनके इस जानकारी से उनके इस ग्यान को अगर कोई और सीख जाएं तो उनके पेड़ परलात पड़ सकते हैं दोस्तो यह जानकारी आप लोगों की जन कल्यान के लिए हमारे चैनल प्राचिन ग्यान में साजा की जारी है ताकि आपके भी गरीबी जल्द मिर सके दोस्तो प्राचिन ग्यान हमारे जो प्राचिन ग्यान चैनल है भारत का सबसे बड़ा तांतरीक अध्यात्म एवं आईरव विषेले सरपा भी होता हैं तो थोड़ा सा सवधानी पूर्वाक इन पौधे की निचे में जाना है और आपको खजाने को प्राप्ता करना है तो कोन सी ऐसे पांच चमतकारी पोधे हैं जिसके नीचे में खजाना छूपा होता है आइस बिड़ो में जानते हैं इससे पहले थोड़ी से जानकारी बताना चाहूँगा कि सावन में ही इस पोधे की नीचे में क्यों पाया जाता है खजाना दोस्तों दरसल जो शावन में मृत पड़े पे दोस्तो आप जो शामानमossen इन पहचान करके नीचे में दवेवन aradaन को प्राप्त कर सकते। करेकला पाँच पौधे की नीचे में होता है करोडों का खञाना पहला पौधा है तेलिया कंदि का पौधा मिलना दूरलब लेकिन बर्साथ में इस पौधे को असानी इस लिए पोधे को बरसात के समय में बहुत यह सानी से खोज सकते हैं इसलिए हम बिड़ो के पहले ही बता हैं कि शावन के महने में मृत पड़े पेड़ यह नश्ट वे पेड़ पोधे को ढूड़ना बहुत ही अशान होता है तो तेलिया कंद नाम के पोधे यह मिलना आप जो डूड़ सकते हैं प्राप्तक कर सकते हैं इस पोधे की उपर यह आसपास में निरंतर तेल करिसा होता रहता है यह इस पोधे की लच्छन है पहचान है दूसरी बात इस पोधे की कंद पर लोहे कस्वी चुभाने से वह गल जाता है दोस्तों यह पोधे की दूसरा चुपा होता है और सावन के महिने में लच्मी महियं और अन्य देवी देंटा प्रित्वी लोक पर भोलनाद जी की पूजा करने आराधना करने आते हैं तो उनके आने के कारण अलोकिक शक्ति के प्रभाव से क्योंकि लच्मी महियां आती अन्य देवी दियोता आते हैं तो उनके अलोकिक शक्ति के प्रभाव से जमीन में गड़ाधन इसके नीचे में जो जमीन में गड़ाधन होता है एक फिट के नीचे उपर आ जाता है और ऐस पोधे पर सावन के समय में भगवान भोलेना तथा माता पारवती की उर्जा सक्ती जागरी तवस्था में होती हैं चुकि दोस्तों सावन के समय में धनवंत्री जी एवं अश्वनी कुमार को आप भली बाती जानते होंगे दोस्तों इसे देवताओं का बैत कहा जाता है तो इने पेड़ पोधे परवास करते हैं इसलिए शावन के समय में इनके नीचे में गड़ेवे धन को प्राप्त करना बहुत ही असान हो जाता है दूसरा नोट करें दोस्तों मश्रूम का पोधा ध्यान से नोट करें दोस्तों मश्रूम के नीचे भी करोरों का खजाना चुप दोस्तो इस मस्रूम की आकरिती सर्पक जैसा होता है दोस्तो सर्पक जो उपरी हिस्से होता है उसी तरह से इस जो मस्रूम है जिसके नीचे में गड़ाधन छुपा होता है इनकी आकरित्या होती है दोस्तो ये मस्रूम हमेशा नाग नागीन की तरह दुर से दिखाए देगा और इस मस्रूम की आयू छमता सधारान मस्रूम की आपैक्छा अधीक होती हैं। ग्रूम् के लच्छन और इसके नीचे में दबव धन को प्राप्ठ करने का तरीका। तीसरा पोधे हमारे नोट करें दोस्तों तीसरा पोधे हैं काला हल्दी दोस्तों जंगल में पाय जाने वाले जो काला हल्दी होता है इसके नीचे में करोडों का खजाना चीपा होता है बहुत ही कम लोगों को जो काला हल्दी इसके बारे में ग्यान प्राप्त हुआ है दोस् दोस्तों इसके घर में होने से धन का भंडार भर जाता है हमने अपने चैनल में काला हल्दी की चमतकारीक फैदे के बारे में एक बीडियो बनाए है आप चाहें तो बीडियो भी जा करके हमारे चैनल में देख सकते हैं तो दोस्तों जो काला हल्दी का पौधा होता है जहां प के महने में इन धन को आप बहुत ही सानी से प्राप्ता कर सकते हैं दोस्तों मैं इस बीड़ों में शावन के महने को क्यों बढ़ रहा हुँ दोस्तों क्योंकि शावन के महने में जितने भी इस संसार में धन दौलात उर्जा सकती सब जागरी तवस्ता में होती सब में चेतन्य आजाती हैं दोस्तो धन की देवी माता लच्मी को हम सब बोलते हैं लेकिन धन की देवी माता लच्मी को धन देने का दरजा धन देने का पद कौन दियत भगवान भोले नाथ दियें इसलिए उनका भी करतब बनता है कि शावान के महिने में अपने सभी धन को भगवान भोले इसलिए भू भाग पर जब भगवन शंकरजी माता पार्वती अर्था दोस्तों ये जब भू लोग पर माता पार्वती भगवन भोले नात आते हैं तो इस सारे धन उपर में आ जाते हैं चौथा पौधा नोट करें जमीन पर लटकते जो बरगद का ब्रिक्षा होता है दोस् इस बरगद के ब्रिक्षा के आसपास पूराने मंदीर हो वहाँ पे जमीन में दबावा धन होता हैं सावन में आप इसे प्राप्त कर सकते हैं या आसपास पूराने इट मिले जिया दोस्तों जो आसपास पूराने इट मिले तो समझ जाना वहाँ पे भी जमीन के आसपास मे करोडो रुपए का दबववधन है पूराने मिट्टी के बने खिलाउने मिले कोडी मिले चूडी मिले यह फिर कंकाल मिले तो समझ जाना दोस्तों उस बरगद बिरिक्षा के नीचे में दबववधन निश्चित रुप से हैं और इस धन की रखवाले बरगद बिक्ष में रहने वाले ब्रम कर रहे हैं तो दोस्तों इस ब्रम को भी मनाना बहुत एसान है पांच प्रकार के आप उन्हें भेड देते हैं भोग देते हैं पांच प्रकार की मिठाई का बने दुद का बनवा मिठाई का भोग देते हैं तो जो ब्रह्म है वो शांत हो जाते हैं और आप उन धन को प्राप्ता कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों सफेद मदार की पौधा मदार की जड़ पर साक्षा धन का भंडार होता है ग्यारवर से पुराने मदार की पौधे की जड़ गड़े जी की आकरिती ले लेता है की जड़ पर आ करके धन सोयां वास करते हैं तो दोस्तोँ धन दवला जो जमीन में दबाऊव धन होते हैं ये वास करते हैं इनχे बहुत यसानी से प्राप्तकर अपने गरीबी को मिटा सकते हैं दोस्तो पांचवा यहँ अंतिम जो दबा हुवा धन होता है आप इन्हें प्राप्ता कर सकते हैं तो दोस्तों आप भी शावन के महने में इन पांच पोधे पे बहुत ये सानी सी रिसर्च करके इनके जमीन में दबा हुए धन को प्राप्ता कर अपने गरीबी को मिटा सकते हैं तो दोस्तों ऐसी रोशक जानकार पानी के लिए हमारे चैनल प्राशीन ग्यान को सबिस्क्राइब करना न भूले और अंतिम बात बोलना चाहूंगा दोस्तों अगर आप भी भोले नात को दिल से मानतेत कोमेंट बॉक्स में जै भोले नात जरू लिखना दोस्तों सायद हो सकते आने वाले समय में आपको भी ज